सब्सक्राइब करने जा रहे हैं अगले 40-50 मिनट आप मेरी बातों को गोर से सुनेंगे और बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे दोस्तों मेटाफिजिकल पोईट्री जो है या मेटाफिजिकल पोईट्री या जो मुवमेंट जो है आपका मेटाफिजिकल मुवमेंट जो है इसके बारे में हमें एक या दो कोश्चन 101% मिलने की संभावना है और पक्का मिलने की संभावना है और इसलिए हमें इसको बड़ इध्यान से बड़े गोर से देखना है सबसे पहली बात जो है मेटाफिजिकल पोईट्री जहां उसको लेकर कि मैं करना चाहूंगा वो यह की मेटाफिजिकल पोईट्री है क्या हना मेटाफिजिकल पोईट्री जो है वो दरसल हुआ क्या था 17th century के अंदर आप प्लीज मेरी बातों को बड़ा ध्यान से जो सुनेंगे सत्रवी शप्ताब्दी के अंदर जो है बिगनिंग में 17th century के बिगनिंग में कुछ पोईट्स जो है वो खास तरीके से जो लिखते थे कुछ पोईट्स जो है कुछ कवी जो है वो खास तरीके से जो लिखते थे उन कवियों को जो है उनकी style को देख करके उनके content को देख करके जो है हम यह कह सकते हैं कि भी उनकी poetry जो है वो metaphysical है दरसल इस term का जो origin है और मैं शूर हूं इस बारे में जो है कि इसको लेकर के जो exam में प्रशन आएंगे जो questions आएंगे एक्जाम में ओरिजिन से related questions यहों पक्का आएंगे और बहुत सारे बच्चे जो है जो different channels को different books को different modules को different notes को follow करते हैं उनको इसके origin से समंदित समंदित जो है वो दिक्कत आती है इस term के origin से समंदित जो questions होते हैं उनको करने में दिक्कत आती है सबसे पहली चीज जो आपको पता होनी चाहिए वो यह कि metaphysical poets जो है वो early 17th century के अंदर जो है वो exist करते हैं एक विशेश प्रकार की कवीता है एक विशेश प्रकार का moment है एक विशेश प्रकार का school of poetry है जिसमें कवी जो है कुछ अलग तरीके से उनसे पहले के जो लोग है उनके जो सबसे पहली बात मैंने आपको बताई कि एक group of 17th century poets whose works are marked by philosophical exploration colloquial diction ingenious conceits irony and metrically flexible lines जो है मतलब अगर जिए हम इसको ध्यान से देखें पूरी की पूरी चीज को यह जो सामने लिखावाए philosophical exploration जो है वो मैंने एक तरह से यह philosophical poetry है इसमें जो है आप philosophy की बात करते हैं life की बात करते हैं हना और colloquial diction जो है खास करके इसकी जो style जो है हना वारतालाब का लहजा जहों इसमें रहता है हना ingenious conceits irony and metrically flexible lines जो है conceits रहती है conceits के बारे में भी हम detail से बात करेंगे आराम से बात करेंगे कुल मिला करके अभी तक के discussion में हमने यह दो चीज़ें जहों देखनी है पहली चीज़ यह की metaphysical points जहां वह अर्ली 17th century के अंदर जहों exist करते हैं और दूसरा यह जो moment जो है particularly points जहां उनसे समंदित हैं सत्रवी शप्तादी के points जो उनसे समंदित हैं और तीसरा जो है यह विशेश प्रकार की कवीता है जो philosophy of life जो है उसको बताती भी सी प्रतीत होती है अगर जो मैं एक्टिमिलोजी जो है उसकी बात करो तो एक्टिमिलोजी जो है इसकी उसके बारे में सबसे पहले हम यह देखें कि metaphysical में दोशब्द एक है मैटा और एक है आपका हाई मैटा इसका मतलब होता हाईय यह ब्योंड और एक है physical और physical का मतलब होता है आपका वर्डली ना मैटर्स ब्योंड रडली मैटर्स उसको हम metaphysical पोईट्री जहां वो कह सकते हैं हना एक ऐसी कवीता जो ब्योंड वर्डली मैटर्स जहां उनको डील करते हैं अगर आप दिक्षिनरी मीनिंग देखेंगे इसका मेटाफिजिकल का तो कहीं आपको इसका मतलब अध्यात्मिक मिलेगा कहीं इसका मतलब रहस्यमई मिलेगा कहीं इसका मतलब जो है चीर सम्मत मिलेगा हिंदी ट्रांसलेशन एक्चुली यह जो वर्ड है मेटाफिजिकल यह दो शब्दों से बना है पहला मेटा और दूसरा फिजिकल मैने होता है आपका ब्योंड या हायर और फिजिकल माने होता है वर्डली या अर्दली एक ऐसी कवीता जो वर्डली मैटर्स जहां उनको डील ना करती हो अबो या ब्योंड वर्डली मैटर्स को हायर वर्डली मैटर्स जहां उनको डील करती हो उसको हम मेटाफिजिकल पोईट्री जहों कहते हैं सत्वी शब्ताबदी के प्रारंब में कुछ कवी जिनमें से सबसे मेन सबसे पा के ग्रूप को जह हैं लीड करते हैं सबसे उपर अगर जी किसी मेटाफिजिकल पॉइट का नाम लिया जाता है हम लेते हैं तो वो जोन डन है तो यह आप देखेंगे भी मेटाफिजिकल का मतलब क्या है एक फिलोसेफिकल पॉइंट है जिसका समंध जीवन के दर्शन से हैं अबोवर्डली मेटर्स से हैं और अबोवर्डली मेटर्स क्या है देखो अगर जी हम कहें कि a kind of poetry that deals with the matters of life, death, that is to say sin, heaven, hell, स्वारग, नरक, पुन्य, पाप, नरक, अच्छाई, बुराई, इन सब से अगर जी हम अगर जी देखें तो इस से इसका समंध होता है metaphysical poetry का लेकिन बाद में जाकर कि यह देखा गया कि यह जो definition है वो कई माइनों में जो fit नहीं बैठती है इसके उपर जो है metaphysical poetry पर अब तक के discussion में हमने जो चीजें तै की वो यह पहली यह कि early 17th century poem है poetry जो लिखी गई थी early 17th century poets जो थे जिनको jondan जो लीड करते हैं वो आपके metaphysical points है इनकी कवीता एक खास परकार की कवीता है विशेश परकार की कवीता है क्या क्या है इनकी कवीता में हम आगे देखने वाले हैं नमबर दो metaphysical जो है इसकी etymology जो है वो क्या है etymology जो है इसकी यह है कि meta का मतलब होता हाइयर या ब्योंड और physical का मतलब होता है वर्डली यानि एक ऐसी कवीता जो अबो अब वर्डली हो ब्योंड वर्डली मैटर्स को डील करते हो हेल, हेवन, स्वर्ग, नरक, पाप, पुन्य, सिन, पाप इनके बारे में हो तो उसको हम metaphysical poetry जो वो कहते हैं उसके बाद में जोंडन जो है जिनका अगर दी कि लाइफ स्पैन अगर देखें 1572-1631 वो इस मुमेंट के पाइनियर फिगर है आपको याद रखना होगा कि अगर मैं क्रोनोलोजिक लिए देखूं तो अगर हम देखें कि क्वीन एलिजबेट जो है उनका शाशन यह क्योंकि नैट पर एक क्वेश्चन मैंने देखा था क कि डन किस किस के काल में जहों जीब तो 1558-1603 जो है उनका काल रहा जेम्स फस्ट जो है उनका काल रहा आपका 1620-1603-1603-1625 और चाल्स फस्ट जो है उनका जो स्पैन रहा वो रहा 1625-1649 इन तीन जो है रूलर्स जो है उनके काल में टन एगिस्ट करते हैं वन औन आप क। स्टशूंस द्द को में जिवन काल में जोंड होईस्ट करते हैं मोमें के पाइनियर फिकर है उत्तर है अलिजबेजबेट में से जेम्स फर्स्ट एंड चाल्स फर्स्ट जो हैं उनके काल में रहते हैं पंद्रा सो अथावन से सॉला सोतीन 1558 टू 1603 जो हो पिलिजबैत जो है इलिजबैत का शाशन रहा और जेम्स फर्स्ट जो हैं आपका लेकिन एक question देखा था जिसको मैंने आपको बताया कुछ और points जो है आपसे पुछा जाएगा exam के अंदर which of the following is not a point from the metaphysical school of John Dunn निम्न में से कौन सा metaphysical school of John Dunn को बिलोंग नहीं करता है तो आपको इसका उत्तर जहों देना पड़ेगा तो यह जो आपके poets है जिसमें सबसे पहले हमने जोन डन को रखा है जो हैड है पाइनियर है जोर्ज हबर्ट जहां उनको रखा है हैं रिछर्ड क्रेशू को रखा है और अबरहाम काउले जहां उनको रखा है मतलब ये बड़े main हमारे poets है और आपको इनको एक line में जरूर इनका देखना है कि इनकी क्या specialty है For example, one of the websites I just you can see came across a question कि इन में से कौन सा जो है वो religious metaphysical poetry जहां उसको belong करता है और answer जो है उसका था Andrew Marvel यानि वो religious poetry जहां उसको जहां लिखते हैं और यह सब के सब metaphysical poets जहां आपके हैं बार-बार चेज़ों को revise करता हूं रिपीट करता हूं सरफ इस लिए कि आप इसको समझ सकें सबसे अड़ी बात सिस्वंटीन सेंचुरी की beginning में यह करते हैं सारे के सारे जहां सत्रवी शप्ताब्दी के प्रारण्द में इस कवीता को हम जब देखते हैं एक विशेश प्रकार की कवीता है नए प्रकार की कवीता है यह कभी कुछ अलग तरीके से लिखते हैं और इसी लिए अधर्म की पाप की पुन्य की स्वरक की नरक की उसको मेटाफिजिकल पॉइट्री कह सकते हैं इस वर्ड के संदर्व में जबकि ऐसा है नहीं इस शब्द के संदर्व में हम ऐसा देखते हैं फिर उसके बाद में हमने कहा कि जोंड़न जो है वह इस ग्रूप के पाइनियर अधर है जो एलिजबेट जेम्स फस्ट और चाल्स फस्ट जो है उनके शाशनकाल के दोरां जो एक्जिस्ट करते हैं आपको बताया 1572-1631 जो है आपका उनका लाइफ स्पैन है और इसी के अंदर वो एक्जिस्ट करते हैं और उसके अलावा जो पॉइट्स है उनमें जोर् अधरी वोन है एंड्रीव मार्वेल है रिचर्ड क्रेश्व है अब रहाम काउले हैं आपको प्रशन मिलेगा निम्न में से कोई सा पोईट जहों मेटाफिजिकल नहीं है दोस्तों सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है किस चीज में सबसे ज़्यादा दिक्कत आती इसके ओरि मेटाफिजिकल शब्द किस ने कोई किया तो उत्तर हैं आपका जो है वो डॉक्टर सैम्योज जॉन्सन देखो हुआ क्या था कि डॉक्टर सैम्योज जॉन्सन ने लाइव ओप दे मोस्ट एमिनेंट इंग्लिश पोईट्स लिखा था एक बहुत बड़ा वर्क के अंदर उ भी बहुत अच्छा कोश्चन है नंबर वन फू रोट लाइब दो मोस्ट एमिनेंट इंग्लिश पोईट्स डॉक्टर जॉन्सन हाव मेनी पोईट्स वर मेंशन दियर फिफ्टी टू पोईट्स वर मेंशन दियर जैसे उन्होंने लाइफ ऑफ ग्रे को लिखा लाइफ ऑफ म ले बिलोंग सु दे मेटाफिजिकल स्कूल ओफ डण जॉन ञाशन ने कहा था जॉन संन में यह एक कवीत्यक्त को बिलोंग करते हैं मतलब कावले के संदर्ब में कावले के बारे में उन्होंने कहा थार birthday दान की तरह कवीत लिखते है यह टर्म डॉक्टर जो सैम्यूल जॉन्सन ने कोईन करी थी कहां करी थी लाइफ ओफ कावले में लाइफ ओफ कावले कहां पर है लाइफ दो तो कहने का तात्र यह है कि बावन कवियों के बारे में उन्होंने लिखा था बावन ओथर्स के बारे में लिखा था उन्हें से एक अब्रहाम काउले थे और जब वो अब्रहाम काउले के लाइफ ऑफ काउले बायग्राफी लिख रहे थे बायग्राफी हुई न डॉक्टर जॉन्सन लिख रहे हैं काउले के बारे में लिख रहे हैं तो यह बायग्राफी लिख रहे हैं नहीं कि ओटो बायग्राफी तो उन्होंने जो है काउले की तुलन ड़न से कर दी और यह कहा वह उन्होंने इस मेटाफिजिकल टर्म को क्या कर रहे थे वह उस समय वह जोन ड्राइडन को क्या कर रहे थे रेफर कर रहे थे जोन ड्राइडन ने सोला सो तीराणमें में इससे पहले अपने वर्क नाम था डिस्कोर्स कनसर्निंग से टायर वह लिख देतें हैं नियॆ दिस्कोर्स कंसर्निंग से ठायर जो है इस वर्क पות युझा था और यह वार्न के बारे में क्या कहा था धन के बारे में उन्होंने कहा था ही Ken's metaphysics not only in his tires but in his verses बच्चों अमरेस का मतलब होता है love loving जैसे याम का रस मीठा होता है वैसे اور स्का मतलब क्या होता है loving को मतलब क्या हुए इस रिमार का कौन कह रहे हैं किसके बारे में कह रहे हैं जोन ड्राइडन कह रहे हैं डन के बारे में कह रहे हैं ही अफेक्स मेटाफिजिक्स यानि डन ने जो शब्द जो कोईन किया था वो था मेटाफिजिक्स दन ने metaphysics शब्द coin किया था नेकि metaphysical srड Dryden ड्राइडन ने metaphysics शब्द जह वो create किया था फिर ड्राइडन ने क्या कहा था था कि So zac matter not only setire अपने budget בפ यहां व्यंहें metaphysics जो है व्यंहें और joint deal करता है रögर और करता है तो कोई बात नहीं Ace सब्सक्राइब कंदर बल्कि अपनी एमरेस के अंदर प्रेम कविम्च के अंदर करता है जो उसको यूज करता है फुई बात क्लियर यह मेटाफिजिकल टर्म किसंग क्रिएट किया था डॉक्टर जॉनसन ने किसकी बात कर रहे थे काूले की कहां लाइफ अफ कावले में लाइफ ऑफ कावले कहां पर है लाइफ जो फाइमिनेंट इंगलिश पोईट्स के अंदर है किस ने लिखा था डॉक्टर जॉनसन ने जब कहा था कि कावले बिलोंग्स टु दे मेटाफिजिकल स्कूल ओफ जोन डन तो उस समय वो ड्राइडन को रेफर कर रहे थे ड्राइडन इस से पहले डन के बारे में कह चुके थे कि डन मेटाफिजिक्स जहां उसको अफेक्ट करता है ने के वल अपने ब्यंग गीतों में बलकि अपने प्रेम गीतों में भी लाव पोईंस के अंदर भी मेटाफिजिक्स जहां उसको रेफर करता है तो जोनसन ने जाहिर सी बात है कि ड्राइडन का ये वर्ट पढ़ा होगा उसको पता होगा कि ड्राइडन ने डन के बारे में ये बात कही है तो एक्चुली ड्राइडन जो हैं उसकी नजर सबसे पहले गई थी इनके ऊपर कि भी इन्होंने जो हैं इस तरह की कवीता यह वो ड्राइडन के बारे में किसने कहा था कि वो सबसे सबसे पहले मेटाफिजिकल पोईटरी को ड्राइडन के संदर्ब में किसने जहों बताया था ड्राइडन ने बताया था अब इस एक के अंदर एक ट्विस्ट ओर आता है ये नाम आपको बार-बार जहों मिलेगा ड्रमंड सेंचुरी की जो है एक ओथर है है आदे से जादा लोगों को तो यह पता ही नहीं है वेबसाइट्स पे भी आप देखना यह कितनी भारी भरकम गड़बड़ी मिलती है कि यह पुरुष नहीं महिला है यह फीमेल है पहली बात दरसल यह सिस्टीन सेंचुरी एक ओथर है इनके फादर भी बहुत बड़े ओथर थे ठीक है फ्युप्टेन सम्थिंग के अंदर इनका जरम हुआ था पंदरा सुई काडमे में में सेवंटीन सेंचुरी भी मान सकते हैं इनको यह जो जो है डूमंड ओफ हन पोथोन डैन जो है उन्हों को देखना है इन्होंने खुद को मेटाफिजिकल कहा था ठीक है खुद की जो इनकी जो राइटिंग सेंट यह कोई जो है वो लिट्रेरी फिगर नहीं है इन्होंने फिलोसफिकल वर्क्स जहां वो लिखे हैं इन्होंने जहां रिलीजियस बुक्स जहां लिखी हैं इस ले बारे में किया था अपने बारे में किया था तो यह आपको देखना एक्चुली जब मैं ओरीजिन की बात करता हूं बड़ा कंफ्यूज होते हैं इसलिए मैं आज आपको कुछ प्रशन दिखाऊंगा जिसमें कंफ्यूजन का कोई लेवल ही नहीं होना चाहिए आपको पता होना चाहिए अब बात करें हम कि देखो सबसे पहले इन्हों उन्हें खुद को कहा था खुद को कहा था इन्हों पीपल कंसीडर मी मेटाफिजिकल जोन ड्राइडन ने उसके बात जो हैं डन को कहा था रिमार का आपको याद रखना है कि डन अफेक्स मेटाफिजिक्स नोंट ओनली इनिस सेटाईर्स बट आलसो इन इस अमरेस्ष वर्सेश फिर सेम्यल जॉणस। हैं उन्होंने कहा था ड्राइडन ने किस वर्क में कहा था शिंचॉर्स कंसर्निंग सेटायर कि स्कूल और वर्क में कहा था लाइफ और कहां पर हैं लाइफ आपके सामने कभी आप कफ्यूज नहीं होना मैं कुछ दिखाता हूं आपको जरण से देखना हना अगला नाम मैंने जोड़ा है इसमें टी एस इलिएट का बीश्वी शप्तापदी में एक ऐसे लिखा था दे मेटाफिजिकल पोईट्स और उन्होंने इसके बारे में खूब बातें यहों की थी तो चार लोग मैंने यहां पर लिखे इन्होंने खुद को मेटाफिजिकल कहा था जोन डाइडन ने डन को कहा था डोक्टर सैमिल जोंसन ने काउलेज हैं उनको कहा था और टी एस इलिएट जो है उन्होंने एक ऐसे लिखा था दे मेटाफिजिकल पोईट्स जिसके बारे में उन्होंने मेटाफिजिकल पोईट्री के बारे में बात term created शब्द आ जाए ओइंड आ जाए ठीक है किसने कोईंड किया इसने वह आपका create किया यहां पर जो है आपका यह वाली लेडी का तो option ही नहीं है चार प्रशन में तो यहां पर who coined or created the term उत्तर होगा आपका Samuel Johnson ये इसका उत्तर्द्य होगा कोई confusion नहीं है किसने coin किया किसने create किया metaphysical शब्द को Dr. Samuel Johnson ने किया था इन कवियों के संदर्ब में ड्राइडन ने metaphysics शब्द की create किया था अब देखी इस वाक्य को कि from the following points said about john dunn एक point ने जोंडन के बारे में कहा था क्या कहा था कि he affects the metaphysics not only in his satires but also in his amorous verses where nature only should rain पूरा रिमार्क है अब पूछा कि किसने कहा था ये बात तो जोन ड्राइडन ने कही थी ये बात तो जोन ड्राइडन ने कही थी अब आपको फूल जाने के लिए एक question ये बना सकता है कि फू कोर्ड जोन डन a metaphysical point first सबसे पहले जोन डन को metaphysical point किसने कहा था ड्राइडन ने कहा था कोई सवाल ही नहीं कोई question ही नहीं कोई doubt ही नहीं कोई संदे ही नहीं इसके उपर हाना तो आप प्रशन को समझे और और उरिजिन से रिलेटेड जो questions है उनके अंदर कभी confused ना हो अब देखिए आप हाव इस ड्रोमोंडो फोथोडेन एसोशेटेटिग विद मेटाफिजिकल points कि यह metaphysical points के साथ कैसे associated है नंबर वन इनका जो life span है वो इतना पहले है इनसे सो साल पहले है लगब सो साल पहले पैदा होई थी यह लडी आदे से यहां देख लो आप यही शब्द द्राइदन को स्पीक मेटाफिजिकल झाल पॉइंट लगण से पाले किस ने बोला था मैंने देखो आप को पहले चीज बता दी है यह क्रम जानज house सबसे पहले आप होता discussion discourse concerning satire के अंदर कहा था डॉक्टर सैम्यल जॉन्सन ने life of कावले में कहा था और टीए सिलियेट ने metaphysical points एक ऐसे जवो लिखा था है ना confused नहीं होना है questions जो है उसकी language को सीखना है भी किसने आपका कोईन किया क्रियेट किया डॉक्टर सैम्यल जॉन्सन ने यह रिमार किसका ड्राइडन का है डन के संदरप में सबसे जह हो यह सो शाल बाद आये सका जिक्र होगा तो उनलंके बाद में आने वाले तो यह नहीं को यह कोन है कहां से आए है तो जब को यह टीन नाम मिलें तो आप बिलकुल मत होना सेकंड ग्रेड के विध्यारति अभी》 थोड़ा समय परीक्राव में आपका पियर होना है question की language को समझना पूरी कहानी बेग्राउंड की origin की etymology जहां उसकी मैंने आपको बता दी हाना दोस्तों अब आते हैं characteristic features की तरफ इसके features क्या है जैसे शुरू में हमने बात की कि metaphysical poetry जो है आपकी वो metaphysical मैटा का मतलब higher beyond और metaphysical का मतलब वर्डली कि दरसल जब हम इस definition को देखते हैं कि एक ऐसी कवीता जो वर्डली मैटर से दूर हो संसारिक्ता से दूर हो जीवन मुर्तियू स्वरक नरक इन की बात करती हो metaphysical point है तो दरसल जब हम जोन को जोन डन को पढ़ते हैं तो हमें कि ऐसा कुछ लगता नहीं क्योंकि वह तो प्रेम की बात करता है लव की बात करता है लवर्स की बात करता है तो हम कैसे कह सकते हैं कि मेटाफिजिकल है टीस इलिएट ने भी इस चीज़ को बताया था कि मेटाफिजिकल पोईट्स जो है वह आपके मेटाफिजिकल है अपने कंटेंट या सब्जिक्ट मेटर की वज़े से नहीं अपनी स्टाइल की वज़े से इनकी जो स्टाइल है बड़ी अलग है सबसे पहली बात यह चूंकि यह एक रहने सा का दोर था पुलर जागरण जो ह हम यह मानते थे कि पृत्वी जो हैं वह सुर्य के चारो तरफ चक्कर नहीं लगाती है सुर्य पृत्वी के चारो तरफ चकर लगाता है हना गैलेलियों है ठीक है और जितने भी लोग हैं अविश्कार हुए थे इस पूरे लाइफ स्पैन में तो यह लोग क्या थे यह दिखावा करते थे उसका अलाइंकि देखा जाए तो यह एक निगेटेवर है कि जब आप अपनी लर्निंग का दिखावा करते हैं ठीक बहुत सारे मैंने ऐसे लोग देखेंगे बच्चे भी सूडेंट्स भी होते हैं जो अपनी लर्निंग जो हैं उसके दिखावे के चक् उनका मकसद यह है कि we should be considered the best one कई बार हम भी करते हैं मेरे दिमाग में भी कई बार जो है वो इस तरह की चीज आज़त नहीं अरे भाई एक्जाम को कंसंट्रेट करो यह लोग क्या थे हना सबसे पहली बात देवर्द मैन ओप लर्निंग यह लोग जो है आपके मैन ओप लर्निंग थे बुद्धिमान लोग थे अपने आसपास जो चीजें घटित हो रही थी उनको उपजर्व करते थे ठीक है अब जोंडन अपनी किसी कवीता में कहता है कि the souls of the two lovers merge with each other in the same way as the two chemicals merge with each other mingle with each other दो प्रेमियों की आत्माएं आपस में मिल गई कैसे मिल गई जैसे दो chemicals मिलते हैं sodium और chloride मिलते हैं अरे भाई तुम प्रेम की बात कर रहे हो कि science की बात कर रहे हो यह ऐसे of एकम्पस प्रकार जो है प्रकारब देखा एन उसकी दोट लैक्स के साथ और उसकी तुलना कर देती तो यह अपनी learning को शो करते रहते थे तो भूज ज्यादा करते थे अपनी learning जहожно अपने ज्यान जहां उसका दिखावा बहुत ज्यादा करते थे और यह वह दिया था कि वह मैं ऑफ लर्निंग थे कई बार बच्चों को यह भी नहीं पता होता है कि यह रिमार्ग भी एकजाम में आता है उनको लगता है क्यों आता है अरे भाई इसने ज्यान का दिखावा करते थे कभी होटी कल्चर बागवानी कभी केमिस्ट्री यह निरसायन विज्यान जब्हा भी बायलोजी कभी फीजिक्स कभी कुछ जो भी उनको दिखता था पोइट्री में लिए आते थे पोईम लिख देते थे उसके उपर अब पोईम लाव की होती थी content जहां उसके अंदर ये चीज़े mix हो जाती थी तो एक नए प्रकार की कवीता पैदा होती है और यही नए का प्रकार की कवीता जहों आपके metaphysical अब बात करते हैं मतलब देखिए उनको हम और मतलब होता है आपका स्टेंज स्टेंज कंपेरिजन्स जो हैं यहां पर होते हैं समझे स्टेंज कंपेरिजन्स तुलना और वह भी अद्बुद बिल्कुल विचित्र अब बात बताओ हमने कहा कि शी लुक्ड लाइक रोज कि वह गुलाब की तरह दिखती थी तो वह जो कंपेरिजन है यहां किया जाता है तो वह इतना वेर्ड होता है इतना स्टेंज होता है कि हम कॉमन पॉइंट नहीं बता सकते अब किसी ने कहा किशी लुक्ड लाई के रोज कि वह गुलाब की तरह दिखती है तो कॉमन पॉइंट क्या है दोनों में बताओ सुन्दर था ब्यूटी आप बता सकते हैं जब कंपेरिजन जो हैं दो चीजों में किया जा रहा हूं ही इस टाइगर आपको पता है कॉमन पॉइंट क्या है क давно क्या करते हैं यह प्रकार है कि अधेंट कंपस कंपस कंपास जहीं कंपस अब यह जो है कंपास जो है आपका यह क्या है आपका एक कमपास को हम फोड़ा सा इस तरीके से यह वो बनाते हैं जैसे यह आपका फिक्स फूट हो गया और यह आपका एक तरीके से जोह हैं वो ओइंग फूट हो गया आप चलंग इसको एसे रखते हैं और ऐसे घुमाते हैं असल माइनने में यह क्टर के अंदर चहोंअ कॉमपस नाम का यह जीव खो जा गया यह उपकरनद खो जा गया आपके लिए तो बड़ा असնसरी को समझना उस्स對 कि लोगों के लिए समझना कितना मुश्किल होगा जिन्होंने कंपस को देखा ही ना हो प्रकार को आत्माइए ये प्रकार की डो टांगों की तरह से ब्लर मैं रहती यह सब्सक्राइए जो अक सन्टर में रहती है यह जी ढूसरा गेरा बनाती है झाल है भार एक्रेयं है फ्रेमी की आत्म करेंगे बाहर बनी बाहर और वो अपनी प्रेमीका से कहा रहा है तूरो मत कि पगली तूरो मत मैं आउनगा लोटके आउनगा लेकिन उसको समझाता है कि हम दोनों प्रकार की दो टांगों से जुड़े हैं हमारी दो आत्माएं प्रकार कि दो टांगों से आपस में जुड़ी है तेरी फिक्स फूट आर यू और मुविंग फूट है ना मैं मुविंग फूट हूं मैं तो पुरुष हो ना मैं सांड हूं मैं तो घूमता रहूंगा तुम्हें घर पे रहना है तुम ऐसा लगता है कि घूम नहीं रही हो लेकिन यहाहां आ तुम फिक्स्त फूट हो हो में फूट हूं लेकिन मुझे अपना जाये सब्सक्राइब तुमारे स्योग की जरूरत है यदे हम तोड़ा ही म to- joyful अगर ने हिली हिलने का मतलब यदि तुम faithful नहीं रही यदि तुम मेरे प्रती लोयल नहीं रही तो फिर हमारे प्रेम का सरकल पूरा नहीं होगा फिर मैं वापस नहीं आओंगा अब बताओ प्रेमियों की दो आत्माएं प्रकार की दो ठांगों से कर दी कभी वह अपनी तुलना बैड से कर देता है कभी केमिकल्स पहाँ कभी पोदों से कर देता है तो जब तक कलieronा ना जाएंगे अ Надर में आ जाएँगे हमें पता नहींदों को कशीण कहते एंग ए कहते हैं इसको हम कंसीड कहते हैं एक शब्द में मतलब है इसका आम कंपेरिजन जो होता है जिसको आप सिमिली मेटाफर बोलते हो उसके अंदर आपको कॉमन पॉइंट साफ दिख जाता है वे शीज रोज शीज हाना आपको कॉमन पॉइंट पता है शीज रोज का मनदब ब्यूटी लेकिन यदि मैं कहे दूँ कि शीज लाइक लैग ओफे कंपस तो आपको पता नहीं चलेगा इर्रेगुलर कंपेरिजन को हम कंसीड कहते हैं और मेटाफिजिकल पॉइट्री के अंदर जहों कंसीड बहु यह सितं कहाने मानम यह आपका इस पॉइम का मतलब होता है दोस्तों विदाई प्रेमी प्रेमिका से विदाई ले रहा है फॉर्बीडिंग का मतलब मॉर्णी फॉर्बीडिंग का मतलब मना करना और मॉर्णिंग का मतलब होता है विलाप करना प्रेमी जा रहा है प्रेमिका को कह रहा है कि तू रोना मत मॉर्णिंग यानि विलाप करना मॉर्णिंग सुभ जा रहा है फेरवेल कर रहा है वेलेडिक्शन पे जा रहा है वेलेडिक्शन वेलेडिक्ट हो रहा है वहां से डिपार्ट हो रहा है तो वह क्या करता है वह अपनी प्रेमिका को कहता है कि तु जो है रोव मत रोना मत तुम और हम आपस में यहां से जुड़े हैं हम प्रेम से हम आत्मा से जुड़े हैं प्रकार के ऊपर यह जो चीज है यह हम एक स्ट्रोंग बॉंड से जुड़े हैं यह लव है हमारा हम दोनों इस लाव से जुड़े हैं तुम फिक्स्ट हो मैं मूविंग फुट हूं और ऐसा लगता है कि तुम घूम नहीं लेकिन तुम मेरे साथ सा कि हूँ पहली बात हमने क्या करी कि अपनी लर्निंग को शोग करते हैं लिवह ज्यादा लर्निंग अपनी उसको शोग करते हैं दूसरी बात क्या करी कि यह कनलसीट करतें फारथ फैस्टिमेजरी यूज करते हैं हना इमेजरी जो है वह ज्यादा यूज करते हैं यह जो है इनकी पोई में फार फैस्ट इमेजरी होती है इमेजरी नहीं फार फैस्ट पता नहीं किस किस सी कंपेर करते रहते हैं हना और हाइपरबली जो है अतिशोक्ति जो हैं वह ज्यादा यूज करते हैं हन पर यह सारी चीज़ें हम दिखा रहे थे इसकी परिभाशा के अंदर कि यह देखो आयरेनी कंसीट्स हना फ्लेक्जिबल लाइन्स कोलोक्यूल डिक्षन फिलसफिकल एक्स्प्लोरेशन यह सब आपको धीरे-धीरे यह वो समझ में आ रहा होगा कि यह वास्ता में कहना क्या च आग्र जॉनससन का रिमार्क था मनें प्रेमी प्रेमी का कि आत्मा और उसकी तुलना कर रहे हैं किसके साथ तो यह किसी को साथ कभी मेटलर्जी के अंदर धातू विज्ञान जह उसके अंदर जो है एक जगे एक कंसीट आती है आप याद रखना है यह एक्स्टेसी नामक कविता में कंसीट है जो यह कहता है कि जो प्रू लव जो होता है वो सोने के समान होता है उसको जिता भी पीटो बढ़ता जाता है मतलब जब सच्चे प्रेमी आपस में जुदा होते हैं तो उनका प्रेम और बढ़ता है और जब नकली प्रेमी आपस में जुदा होते हैं तो उनका प्रेम घड़ जाता है क्यों घड़ जाता है क्योंकि नकली प्रेमी क्या होते हैं शरीर के बोखे होते हैं जब उनके शरीर किसकी प्रेमियों की यह कंसीड्स है दोस्तों यह कंसीड्स यह तुलनाए कैसे बड़ी विचित्र बड़ी अलग और आप common points जो हैं जल्दी से ढूंड न सको जल्दी से जान सको जल्दी से find out ना कर सको उसको को कंसीट कहते हैं हम यहां पर यह देखते हैं कि religious Louise जो है वो आप जो है वो यूज करते हैं इसके अंदर religion तो है इससके उसे अंदर आपका रहता है जौर है Prahaan में religious एमेजरी यहां पर कृस्त आते हैं वहाहन पर में दाता है वहां पर यह सारी चीज़ें रहती है एक यह टर्म जो है यह के बारे में आपको बात याद रखनी है इस टर्म को दिया था टीयेस लियेट ने टीयेस लियेट ने द्रसल जब यह उन्हों ने एक एसे लिखा था उसका नाम था दम एटाफिजिकल points और इस essay के अंदर उन्होंने क्या किया था metaphysical points जो ऐसे था उसमें उन्होंने कहा था कि metaphysical points जो हैं वो dissociated sensibility को शो करते हैं कि unification of sensibility को शो करते हैं आप इस term को M.H. Abram से जरूर पढ़ करके जाना M.H. Abram की जो book है आपके पास में इस term को जरूर पढ़ करके जाना चार associated sensibility को तो इसका मतलब है आपका Intellectualization of emotion भावनाओं का बोधिकरण intellectualization of emotion intellectualization of emotion कैसे की भावनाओं का बोधिकरण तो होई रहा है बताओ कि बात प्रेम की कर रहे हैं प्रेमी प्रेमी का क्या आत्मा की कर रहे है तुलना उसकी प्रकार की टांगों से कर से कर रहे हैं तो इंटेलेक्चुलाइजेशन ओफ इमोशन हुआ कि नहीं हुआ होता यहीं है अ कविता में इंटेलक्टूलाइजेशन हो जाता है प्रेम की बात करते हैं प्रकार की बात करने लगे टो यह इसको तो आप डिस्यार गफ यह सबर्द को मतलब जो अडिसोशियेट हो गए एक कि इस जैड़िड़ी तर्म ने दिया था नहीं दिया था इसको हमने फीचर के अंदर रखा है यह एक नोवेल मेटाफिजिकल पोईट्री नोवेल है मतलब न्यू है आप देखो ना इसकी स्टाइल पहले शेक्ष्पियर लिखते थे इन से पहले स्पेंसर लिखते थे एडमें स्पेंसर जो लिखते थे बहुत सारे प हाँ प्लस जो हैं आपका है प्लस एल रिलीजन है यह सारी चीजी है इनके दि' और आप слова कॉनदर आप देखी तो दोस्तों यह सारी चीजे जो हैं आपको मेटाफिजिकल जो है और इसके कारण जब यह नए तरह की कवीता जिसमें थोट और एक्स्प्रेशन के अंदर इंटेलेक्ट्वलाइजेशन ओफ इमोशन होता है अपनी लर्निंग का बखान करते हैं आपके लिए तो कंपस बहु नंपस उन्होंने देखा नहीं केमिस्ट्री का उनको नोलेज नहीं है तो जितने भी अभिशकार हो रहे थे उस जमाने में उस सारे के सारे इन्होंने पोईटरी में डाल दी अपना लर्निंग जहों उसको शोप करने के लिए मैंने बताया आपको आज भी बहुत सारे भूल जाते हैं कई बार हम तो कहने का मतलब यह लोग भी ऐसरी cDP अपनी लर्निंग उसका बख्लान करते रहते थे अपनी लर्निंग उसके बारे में जहां मतलब बताते रहते थे बात प्रेइम की चल रही है और यह सरम मानई की तो म हो रहा है हमें क्या लेना देना युक्रेन और रशिया से भई है हमें तो गाना चला के दो तुम ही हो अच्छा तो ओप स्कूरिटी अपने आप आ जाती है अना उस समय के लोगों के लिए यह कंटेंट कितना ज्यादा मुश्किल रहा होगा आप जहों इसको समझी तो कुल मि मेटाफिजिकल पोईट्री 17th century के बिगनिंग में यह पोईट्स जहों एग्जिस्ट करते हैं जोन डन इनका पाइनियर फिगर हैं अदर पोईट्स में हैं एंड्री वान एंड्रिव मार्वेल अब्राहम कावले रिचर्ड क्रेश्यू यह सब आते हैं यह सारे के सारे होता है ब्योंड यां अबो यां हायर इनकी कवीता अर्दली यानि वर्डली मैटर से फिजिकल मैटर से कुछ उच कोटे की कवीता है यह फिलोसफिकल क्वेस्टन को डील करते हैं जीवन मृतियू स्वारग नरक रहना पाप पुन्य हना इनके बारे में है खेर बात करते है अर्यजिन की सबसे पहले जो है इसका जो है इसकी टर्म को किसने कोईन किया डॉक्तर जोन्सन ने किस वर्क में किया लाइफ ऑफ प्ले में लाइफ कावले कहा था लाइफ जो एमिनेंट इंग्लिश पॉइट्स जो है कितने पौइट्स थे इसमें बावर जोन से 52 उन में का उत्तर है अब उसके बाद में आया था भी वो क्या कर रहे थे वो ड्राइडन को रेफर कर रहे थे जोन ड्राइडन ने अपने वर्ड डिस्कोर्स कंसर्निंग सेटायर 1691 के अंदर प्रब्लिश हुआ था उसमें कहा था कि डन अफेट्स सब्सक्राइडन के संदर में मेटाफिजिक्स शब्द यूज किया था उसके बाद में आपका ये नाम और दिखाई देता है लेकिन ये डुरुमंड ओफ ऑथोर्डेन जो है जो एक महिला है जो अपने आपको मेटाफिजिकल जन्होंने अपने खुद के लिए मेटाफिजिकल शब्द यूज किया था लेकिन वह इन मेटाफिजिकल पोईट से सो साल पहले पैदा हो गई थी तो कोश्चन की लेंग्वेज को समझ करके जो हैं आपको इसका उत्तर जहों देना है फिर उसके बा पहली शोफ लर्निंग यह अपनी लर्निंग का बहुत ज्यादा बखान करते हैं जैसे कि डॉक्टर शॉंसन ने कहा था ना कि देवर द मैन ओफ लर्निंग तो यह कहने के पीछे कारण क्या था डॉक्टर जॉंसन का कि यह दुस्ट लोग जहां अपनी प्रेम कवीता के अं के ना अब मैंने कहा कि जो हैं प्रेमी और प्रेमी का जो हैं वो दोनों रोजेज हैं रहे बड़ा असान इसको बताना यह कंसीट नहीं है कंसीट का मतलब जब हम कह दें कि प्रेमी और प्रेमी का प्रकार की दो टांगों की तरह से यह उनकी आत्माएं दो लेक्ट टू ले हैं वों कंसीड से जब वो कहलाती हैं जब से बढ़ी बात टी एस एलेट जो है उन्होंने एक टर्म दिया था डिसोसिएटेड सेंसिबिलिटी जिसका मतलब है इंटेलेक्चुलाइजेशन ऑफ लाइन मोड में यूट्यूब पर जो जो देख रहे होंगे इस वीडियो को जो है एक क्विज जो है मेटाफिजिकल पोईट्री जहां उसके ऊपर एक क्विज जो हम प्लैन कर रहे हैं और आपको ये क्विज जहां यह मिलेगा आपको जल्दी जरूर उसको करें और मैं उसके अंदर जुतने भी अच्छे अच्छे कोश्चन से मेटाफिजिकल पोईट्री के हमारे मोड्यूल में हमने 10, 12, 15, 20 कोश्चन डाले हैं लेकिन अब लगबग 50 के करीब कोश्चन हम इदर उदर से कबाड़ेंगे आपके लिए और उससे बाहर कोई कोश्चन इसमें से जाएगा नहीं आप अगर जिए उसमें कर लेंगे ये वीडियो देख लिया प्लस वो कुईज कर दिया मेटाफि कि आपका इस सेशन बड़ा फ्रूटफुल रहा होगा और आपने इस सेशन के माध्यम से बहुत कुछ जवाद सीखा होगा कर दो झाल झाल झाल